Russia Ukraine war में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले Wagner Group के हेड ने रशियन स्टेट को धमकी दी है कि अगर आप हमें हथियार मुहैया नहीं कराते, साजो सामान मुहैया नहीं कराते, तो हम Ukraine से पीछे हट जाएंगे। ये धमकी दी है Yevgeny Prigozhin नाम के इस व्यक्ति ने, जो Wagner Group, एक militia ग्रुप के लीडर हैं और ये Russia की तरफ से Ukraine में लड़ने वाला सबसे बड़ा militia है। इनके हजारों सैनिक Ukraine में लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन इनके पास हथियारों की कमी है, साजो सामान की कमी है। ये बताता है कि Russia की हालत इस युद्ध में काफी खराब चल रही है और इनकी ये धमकी एक ओपन रेबेलियन की तरह देखी जा रही है कि किस तरह से एक militia अपने ही देश के अध्यक्ष को बगावत की धमकी, वो भी वीडियो पर, सोशल मीडिया पर दे सकता है। इस पूरे मामले को हम एनालाइज करेंगे, मिलिशियाज क्या होते हैं, उनका रोल क्या है, ये मैं आपको बताऊंगा। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो हम देश का सबसे अफोर्डेबल कोर्स, केवल आठ हजार रुपए का ये कोर्स आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं। टीम pathfinder की तरफ से अग्निपथ बैच लॉन्च हो रहा है एक जून को, जिसमें आपको 900 आवर्स की लाइव क्लासेस मिलेंगी, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों की तैयारी मिलेगी। टेस्ट सीरीज इसमें शामिल है, both for prelims and for mains, और आपको मेंस के लिए मेंटोरशिप और इंटरव्यू गाइडेंस भी अलग से दिया जाएगा। तो अभी के लिए इसका प्राइस हमने 8000 रखा है, just for the next 48 hours you can go and join this course. The classes start on first of June. अब आ जाते हैं हम इस militia पर। देखिए, Russia Ukraine war में इस वक्त जो बॉर्डर्स चल रहे हैं उनकी स्थिति क्या है। यहां पर जो भी आपको पिंक या लाइट रेड कलर में नजर आ रही हैं टेरिटरीज, ये Russia के कंट्रोल में है, और जो पर्पल कलर में यहां नजर आ रहा है ये टेरिटरी Ukraine ने फिर से Russia से छीन ली है। और Bakhmut शहर इस गैप में स्थित है। So Bakhmut is like at the border, एकदम क्रूशियल जंक्शन पर यह शहर स्थित है, ये इसकी लोकेशन है। दोनेत्स्क प्रांत का नाम आपने सुना होगा, उसका ये इंपॉर्टेंट शहर है। और इस Bakhmut शहर को कब्जा किसने किया था? इन्हीं Wagner Group के militia के लोगों ने। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि यहां से हम पीछे हटने को तैयार हैं। तो ये स्थिति थी मार्च और अप्रैल में, जो बॉर्डर है थोड़ा बहुत चेंज होता रहता है 10-20 किलोमीटर, लेकिन मोर और लेस इस वक्त एक सवा साल बाद Russia Ukraine युद्ध की ये स्थिति है कि Ukraine के ईस्टर्न पोर्शन का, साउथ ईस्ट पोर्शन का काफी बड़ा हिस्सा Russia के कब्जे में, लेकिन काफी सारी टेरिटरीज Ukraine आजाद भी करवा चुका है। तो Bakhmut शहर Ukraine में आगे बढ़ने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेजिंग पॉइंट है Russia के लिए। लेकिन इस पूरे प्लानिंग में, Russia के इस आगे के प्लान में एक खलल पड़ गया है Yevgeny Prigozhin के इन वीडियोस के कारण। तो इन्होंने तीन वीडियोस रिलीज करके ये कहा कि 10 मई को मैं Bakhmut से पीछे हट रहा हूं, क्योंकि हमारे पास ना तो खाने पीने का सामान है, ना हमारे पास हथियार है, आर्म्स एम्यूनेशन है, कुछ नहीं है। और दसियों हजार रशियन सोल्जर्स आप लोगों की, यानी कि स्टेट की, सरकार की गलती के कारण मारे गए हैं। अब वो वीडियो मैं आपको यहाँ दिखा नहीं सकता क्योंकि उसमें उन्होंने बहुत सारी डेड बॉडीज दिखाई है, तो ऑफकोर्स यूट्यूब पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, लेकिन आप चाहें तो सर्च करके उस वीडियो को देख सकते हैं। ये है Yevgeny Prigozhin, militia का लीडर, कमांडर, खुद जाकर मरे हुए सोल्जर्स के शरीर दिखाकर putin को ये सीधा तौर पर कह रहा है कि देखो मिस्टर vladimir putin, ये तुम्हारे कारण हमारे नौजवान रशियन लड़के मारे गए हैं इस लड़ाई में युद्ध लड़ते लड़ते, और ये सारे इसीलिए मारे गए क्योंकि इनके पास सही हथियार नहीं थे। Their blood is still fresh. बहुत ही पैशनेट सी स्पीच है जो इन्होंने रशियन भाषा में दी है। अब सवाल यह है कि ये Wagner Group एक्चुअली इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, ये एक प्रकार का paramilitary ऑर्गेनाइजेशन है। ये militia जिसे हम कहते हैं, जो ऑफिशियल आर्मी में लड़ाई नहीं करता, एक अलग समूह में लड़ाई करता है, उसे हम militia कहते हैं। अब militia क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है एग्जैक्टली, ये हर देश में अलग है, लेकिन मोटे तौर पर हाग रेगुलेशंस के अनुसार इनकी डेफिनेशन को माना जाता है। तो देखिए, हाग रेगुलेशंस आज से लगभग 123 साल पहले बनाए गए थे, ये तय करने के लिए कि युद्ध में सेनाओं पर क्या नियम कायदे कानून लागू होते हैं। Every army has to also follow certain rules. आप जैसे चाहें वैसे कत्लेआम नहीं मचा सकते, कोई भी देश की आर्मी हो, और वैसे ही रूल्स इन मिलिशियाज पे भी लागू होते हैं। तो ये कंडीशंस यहाँ करी गई थी, सेट करी गई थी कि अगर किसी भी सैन्य टुकड़ी का या कोई भी हथियार लेकर लड़ रहा है, उसका कोई कमांडर है और वो उसके नीचे अपने सबॉर्डिनेट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो फिर उसको एक militia माना जाएगा, जस्ट लाइक एन आर्मी, और उसके ऊपर भी ये नियम कायदे लागू होंगे। दूसरा, उनका एक एम्बलेम होना चाहिए जो दूर से पहचान में आए, वो हथियार ओपनली लेके चलते हैं, छुपा कर लेकर नहीं चलते, और जो laws and customs of war हैं उसके अनुसार वो अपने ऑपरेशंस को कंडक्ट करें। तो अगर हम Wagner Group को देखें तो इनका प्रॉपर एक इंसिग्निया है, ये मिलिट्री जैसी यूनिफॉर्म पहनते हैं, उसके ऊपर ये इंसिग्निया लगाते हैं बड़े गर्व से, और ये एक प्रकार की ऑफिशियल प्राइवेट मिलिट्री कंपनी है। Russia केवल दुनिया का इकलौता देश नहीं है जो इस तरह के मिलिशियाज को यूज करता है। अमेरिका ने भी इराक युद्ध में, अफगानिस्तान युद्ध में बहुत सारे प्राइवेट मिलिट्री कॉन्ट्रैक्टर्स को यूज किया था। और ये जो इसमें काम करते हैं सैनिक, अमूमन ये एक, अ, कुछ समय के लिए टेम्पररी सर्विस होती है, एक साल, छह महीने या डेढ़ साल की, लेकिन इनको तनख्वाह आर्मी सोल्जर से थोड़ी ज़्यादा मिलती है। तो जनरली ये जो देश हैं ये इनको रिस्की कामों के लिए भेज देते हैं, जहां पर ये अपनी आर्मीज को नहीं भेजना चाहते, वहां पर इन प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स को या मिलिशियाज को भेजा जाता है, क्योंकि इन्हें ज़्यादा पे मिल रहा है, ज़्यादा पैसा मिल रहा है, सरकार इन्हें पेमेंट कर देती है। तो Russia में भी ये Wagner Group काफ़ी पॉपुलर है। इसने सीरिया में और भी कई जगह पहले अपना इन्वॉल्वमेंट रखा है। अफ्रीका में भी कुछ जगह ये बैच के साथ सोल्जर्स देखे गए हैं, हालांकि ये ओपनली बताते नहीं है कि हमने कहाँ कहाँ पर ऑपरेट किया है, पर Ukraine के युद्ध में ये ओपनली ऑपरेट कर रहे हैं। So, um, they act like mercenaries. तो मर्सनरी शब्द भी वैसा ही है जैसा कि आप किसी को पैसा दें और वो आपके लिए युद्ध लड़ने को तैयार हो जाए। So a mercenary is a private individual who joins military conflict for personal profit, is otherwise an outsider to the conflict and is not member of any official military. तो इसको आप चाहे मर्सनरीज कह लीजिए या फिर प्राइवेट मिलिशियाज कह लीजिए, ये एक आर्मी की तरह काम कर रहे हैं और इनका बहुत रेलेवेंस है क्योंकि इन्होंने कई सारे इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस में पिछले डेढ़ साल में इस युद्ध में हिस्सा लिया है और बहुत सारे शहरों को जीता भी है। लेकिन इस Wagner Group पे अफ्रीका के देशों में भी आरोप लगे थे कि इन्होंने सिविलियंस के साथ चोरी करी है, कई सारे रेप किए हैं, टॉर्चर किया गया है जो उन्हें छोड़कर चला जाता है उन्हें, या सामने वाली आर्मी का कोई पकड़ा गया तो उस आर्मी के लोगों को इन्होंने टॉर्चर किया। इस तरह के कई आरोप इस पर लगे हैं। In fact in this current Ukraine war also इन पर बहुत आरोप लगे हैं कि इन्होंने काफी टॉर्चर किया Ukraine के सैनिकों को।
इनकी संख्या कितनी है रशिया ऑफिशियली नहीं बताता, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल कोऑर्डिनेटर ने ये कहा था कि अप्रॉक्सीमेटली 50,000 फाइटर्स दिसंबर 2022 में इनके लड़ रहे थे। इसमें 10,000 कॉन्ट्रैक्टर और 40,000 कॉन्विक्ट्स हैं। कॉन्विक्ट्स कौन है? जेल के कैदी, जिनको रशिया की जेलों से लाकर Wagner Group ने हायर किया है पैसे देकर कि तुम हमारे लिए Ukraine में लड़ लो। ऐसे लोगों को ये यहाँ पर लड़ा रहे हैं। और ऑफकोर्स ऐसे लोग बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं होते हैं तो इनकी मृत्यु भी ज़्यादा होती है। But yes, they are properly wearing uniforms. यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका इंसिग्निया है जो इनके इस यूनिफॉर्म पर क्लियरली विजिबल होता है। ये इनके ऑफिस के हेडक्वार्टर्स के ऊपर आप देख सकते हैं इंसिग्निया लगा हुआ है इनका। तो ये एक तरह की प्राइवेट आर्मी है जो इस युद्ध में इस्तेमाल करी गई है। थोड़ा सा यहाँ पर पॉलिटिक्स भी हमें समझना होगा। Yevgeny Prigozhin, ये व्यक्ति vladimir putin के बहुत अच्छे दोस्त हैं। ये दोनों कहा जाता है कि एक साथ ही अपना करियर शुरू करते हैं नाइनटीन नाइंटीज़ में। और Yevgeny Prigozhin को कई बार putin शेफ कहा जाता है क्योंकि इस व्यक्ति के बहुत सारे रेस्टोरेंट्स चलते थे और इन्हीं के यहाँ से खाना जाता है putin के पैलेस में या फिर पार्लियामेंट के अंदर। तो जो पार्लियामेंट में कैंटीन का सप्लाई का ठेका है पूरा रशिया में, वो इन्हीं के ओनर्स के पास है, इनके द्वारा चलाए जाने वाले रेस्टोरेंट्स के पास है। तो sometimes he is derisively called as Putin chef, लेकिन ये व्यक्ति एक प्राइवेट militia भी चलाने लग गया है और ये केवल एक शेफ नहीं है, he is a business owner who also runs a private militia. तो इनको माना जाता है कि ये रशिया के टॉप लीडरशिप के बहुत नजदीक है। इसके बावजूद इनको ऐसा वीडियो बनाना पड़ा। This is a very big deal. ये बताता है कि हालात कितने खराब हैं कि अंदरूनी तौर पर चीजें नहीं सुधर रही हैं। पूरी दुनिया के सामने इन्होंने ये वीडियो बना दिया despite being a very good friend of Putin कि देखो तुम्हारे कारण हमारे सैनिक यहाँ पर मारे जा रहे हैं। तो ऐसा माना जाता है कि ये बहुत ही क्रूएल कमांडर है। इस इन्वेजन में इनकी सैन्य टुकड़ियों ने बहुत सारे वॉर क्राइम्स कमिट किए हैं। कई सारे सोल्जर्स ने खुद एक्सेप्ट किया है कि यस हमने वॉर क्राइम्स कमिट किए हैं और रशिया के खुद के सोल्जर्स भी मारे गए हैं। तो 20,000 सोल्जर्स हैव बीन किल्ड, ये एस्टिमेट है। अभी तक रशिया ने बताया नहीं है ऑफिशियली कि हमारे कितने सैनिक मारे गए हैं, पर यह माना जाता है कि नंबर इससे ऊपर ही होगा। और इस 20,000 में भी आधे वागनर के मर्सनरीज रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि ये Wagner Group आधा युद्ध लड़ रहा है, half of the war is being fought by this Wagner group, और बाकी का आधा युद्ध रशिया की सेनाएं लड़ रही हैं। अब इस पूरे वीडियो और इस तरह की ओपन बगावत के खिलाफ रशिया का क्या रिस्पॉन्स है, तो ऑफिशियली उनकी डिफेंस मिनिस्ट्री ने कोई स्टेटमेंट जारी नहीं किया है। लेकिन जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा था उसके कुछ ही घंटे पहले ये न्यूज़ आई है कि सूत्रों के हवाले से ये न्यूज़ आई है डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ रशिया से कि इनकी डिमांड्स मान ली गई है। जो भी Wagner Group ने डिमांड करी है वो नेसेसरी हथियार और इक्विपमेंट उनको पहुंचा दिया जाएगा और उन्हें परेशानी नहीं होगी। इधर Ukraine की डिफेंस मिनिस्ट्री ने इस बारे में क्या कहा, उन्होंने कहा कि ये पूरा एक धोखा है। 9 मई को रशिया की तरफ से वर्ल्ड वॉर टू की विक्ट्री को सेलिब्रेट करने का दिवस है और उस दिन के एंटिसिपेशन में ये सब नाटक कर रहे हैं। उस दिन ये अटैक करने वाले हैं, Bakhmut से और आगे अटैक किया जाएगा, तो इसीलिए इन पर विश्वास ना किया जाए। हाँ, हालांकि ये आर्मी, militia और इनके स्टेट के बीच में जो युद्ध चल रहा है, जो आपस में टकराव चल रहा है, उसको क्लियरली ओपनली दर्शाता है। रिसेंटली अभी कुछ ही दिन पहले क्रेमलिन ने यह कहा कि हमारे क्रेमलिन पर Ukraine की तरफ से ड्रोन अटैक हुआ putin को मारने के लिए। हालांकि putin को कुछ हुआ नहीं इसमें ड्रोन अटैक में, but still it was a very big security breach for Russia. और इसका बदला लिया है रशिया ने अपने ड्रोन्स को भेजकर Ukraine में। तो ये ड्रोन वॉर भी इस वक्त चल रहा है। तो देखिए मिलिशियाज क्या होते हैं, ये एक रेलेवेंट पॉइंट है, आपको ध्यान में रखना है। कभी आपसे यूपीएससी पूछ सकता है कि मिलिशियाज के यूज़ के बारे में कमेंट कीजिए, तो आप यहाँ से रेलेवेंट पॉइंट्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से आप लेक्चर के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। समुद्र मंथन टेस्ट में ज़रूर हिस्सा लें, इसमें अगर आप अच्छा स्कोर लाएंगे तेरह मई वाले टेस्ट में तो आपको एक तो वाउचर्स मिलेंगे हमारी तरफ से, अट्रैक्टिव गिफ्ट्स हैं, टैबलेट हैं, Samsung tablet, and you will also get scholarships for the Pathfinder Agnipath batch. Perspective series के वीडियोस को जरूर चेकआउट कीजिए। परसों रात को एक नया वीडियो हमने लॉन्च कर दिया है और हमारे ऑफिशियल इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पेजेस से भी जुड़िए। Thank you so much, have a great day.